आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करने जा रहे हैं Weighted Average Method की अंडर जॉइंट प्रोडक्ट्स, यानी कि जॉइंट प्रोडक्ट्स जब होती हैं तो वहाँ पे Weighted Average Method किस तरीके से इस्तेमाल होता है, ये वीडियोस के बारे में हम बताने जा रहे हैं। बेसिकली हमारे पास जो Weighted Average Method joint products के अंदर है वो एक मेथड है for the joint cost allocation, जो कि यूज़ करता है वेट फैक्टर्स को, और वेट फैक्टर्स जो होते हैं वो हर एक जॉइंट प्रोडक्ट के लिए होते हैं, जिसकी बेसिस के ऊपर इन जॉइंट प्रोडक्ट्स के ऊपर जो है वो हमारी जॉइंट कॉस्ट एलोकेट की जाती है। यानी कि इस मेथड के तहत हम जॉइंट प्रोडक्ट्स को वेट फैक्टर असाइन करते हैं और उस वेट फैक्टर की बुनियाद बुनियाद के ऊपर या उसकी बेसिस के ऊपर हम जो है वो जॉइंट कॉस्ट को इन प्रोडक्ट्स के ऊपर यानी जॉइंट प्रोडक्ट्स के ऊपर एलोकेट कर देते हैं। इसकी अगर हम एग्जांपल लें कि हमारे पास क्रूड ऑयल था जिसको हमने प्रोसेस किया और हमारे पास पेट्रोल और डीजल जो है वो दो जॉइंट प्रोडक्ट्स निकली हैं। जिस तरह हमने पिछले वीडियोस में देखा था कि हमारे पास जॉइंट प्रोडक्ट्स ऐसी प्रोडक्ट्स होती हैं जो सेम रॉ मटेरियल से और सेम प्रोसेस को फॉलो करते हुए बन रही होती हैं। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि अगर हमने पेट्रोल और डीजल को जॉइंट कास्ट इसकी अगर हम यहाँ पे एग्जाम्पल लें, let's suppose हमारे पास आ रही है रुपीज़ टेन मिलियन, तो इसको हमने अगर असाइन करना है या एलोकेट करना है पेट्रोल और डीजल के ऊपर, तो इसके लिए हम वेट फैक्टर्स जो है उनको यूज़ करेंगे। और जो वेट फैक्टर होते हैं बेसिकली ये हमारे पास क्या होते हैं, ये हमारे पास प्री डिटरमाइंड होते हैं, यानी कि ये हमने पहले से मैनेजमेंट ने डिसाइड करके रखे हुए होते हैं कि हम पेट्रोल को कितना वेट असाइन करेंगे और साथ ही साथ डीजल को हमने कितना जो है वो वेट असाइन करना है। तो इसका मतलब ये हो गया कि जो हमारे पास वेट फैक्टर्स होंगे वो मैनेजमेंट जो है वो ईच जॉइंट प्रोडक्ट के लिए एलोकेट करेगी या उसके लिए असाइन करेगी कि हमने इस केस के अंदर पेट्रोल को और डीजल को कितना कितना वेट असाइन करना है। मैं let's suppose यहाँ पे ले लेता हूँ कि हमने पेट्रोल को जो है वो थ्री वेट असाइन किया और जो डीजल है हमारे पास हमने उसको पॉइंट फाइव जो है वो वेट असाइन किया है। अब ये जो थ्री और फाइव है ये किस तरीके से असाइन किया जाता है या किस तरीके से डिटरमाइन किया जाता है, तो उसके लिए हमारे पास कुछ गाइडिंग प्रिंसिपल्स हैं जिनको फॉलो करते हुए जो मैनेजमेंट है वो हर एक प्रोडक्ट के लिए जो कि हमारे पास जॉइंट प्रोडक्ट होगी उसको ये वेट्स असाइन करेगी। तो सबसे पहला जो हम यहाँ पे लेके आए हैं वो है कि जी amount of direct material use, यानी कि जोन से वाला प्रोजेक्ट ज़्यादा प्रोडक्ट सॉरी जो हमारा होगा वो ज़्यादा डायरेक्ट मटेरियल इस्तेमाल करेगा उसको ज़्यादा वेट असाइन होगा। हमने यहाँ पे एग्जांपल यहाँ पे जो फाइव दिया है डीजल को, तो हमने ये अज्यूम किया था कि जो हमारा डीजल है वो ज़्यादा क्रूड ऑयल को इस्तेमाल करेगा क्योंकि डायरेक्ट मटेरियल डीजल और पेट्रोल का तो क्रूड ऑयल है, तो डीजल ने ज़्यादा क्रूड ऑयल को यूज़ किया है, इस वजह से इसको पेट्रोल की बनिस्बत ज़्यादा वेट असाइन किया गया है।
इसके अलावा जो है वो size of the unit of product, यानी कि जो प्रोडक्ट हमारे पास बना है उसका जो यूनिट है उसका साइज़ ज़्यादा हो सकता है। यहाँ पे चूँकि हमारे पास डीजल और पेट्रोल है, ये बेसिकली हमारे पास लीटर्स के अंदर डील होते हैं, तो यहाँ पे हमने ये अज्यूम किया कि जो डीजल है वो ज़्यादा लीटर्स में प्रोड्यूस होगा बनिस्बत पेट्रोल के, तो सो इस वजह से जो वेट होगा डीजल का वो भी पेट्रोल की बनिस्बत ज़्यादा है, तो इसलिए उसको हमने फाइव असाइन किया है। इसके अलावा हमारे पास अगला पॉइंट है डिफिकल्टी और कम्प्लेक्सिटी इन्वॉल्व, यानी कि इस प्रोडक्ट को बनाने के लिए ज़्यादा जिसको मुश्किल होगी बनाने के लिए उसको ज़्यादा वेट असाइन किया जाएगा, जिस तरह हमारे केस में डीजल था। और इसके साथ साथ हमारे पास time, amount of time required, यानी कि जिस प्रोडक्ट को ज़्यादा टाइम रिक्वायर्ड है उसको ज़्यादा वेट असाइन किया जाएगा। और इसी के साथ साथ हमारे पास एक आखिरी जो हमने यहाँ पे लिखा है वो है type of labour engage to complete the production, यानी कि किस तरह की आप जो लेबर है वो इस्तेमाल कर रहे हो अपने प्रोसेस के अंदर और आपकी जो प्रोडक्शन है वो कंप्लीट हो रही है। लेबर की टाइप्स के अंदर हमारे पास स्किल, सेमी स्किल और हमारे पास जो है वो अनस्किल लेबर होते हैं। तो जोन से वाली लेबर ज़्यादा यूज़ होगी, यानी कि अगर हमारे पास स्किल लेबर यूज़ हो रही है तो वो महंगी होती है, सेमी स्किल उससे थोड़ी सस्ती होती है और जो अनस्किल लेबर होती है वो सबसे सस्ती होती है। तो इसके ऊपर भी बेस करता है कि आप प्रोडक्शन के प्रोसेस के अंदर कौन से वाला जो लेबर है वो यूज़ कर रहे हो और कौन से वाली प्रोडक्ट के लिए यूज़ कर रहे हो। हमने यहाँ पे अज्यूम किया कि डीजल के लिए हमारी ज़्यादा लेबर यूज़ हुई है जो स्किल लेबर थी, और पेट्रोल के लिए हमारी जो है वो सेमी स्किल लेबर इस्तेमाल हुई थी। इस वजह से जो सेमी स्किल होगी उसकी जो हमारे पास वेज होगी वो कम होगी, तो पेट्रोल को इस वजह से हमने कम वेट असाइन किया, जबकि स्किल लेबर जो डीजल के लिए यूज़ हो रही है उसकी वेज ज़्यादा होगी, तो लिहाजा इसको वेट भी हमने ज़्यादा असाइन कर दिया है। यहाँ तक तो हमने बात की कि हमारे पास Weighted Average Method होता क्या है, और इसके अलावा हमने देखा कि ये जो वेट होता है जो हमने डेफिनेशन के अंदर देखा था कि pre determined weight factor assign किया जाता है प्रोडक्ट को, वो किस तरीके से असाइन किया जाता है। अब हम देखते हैं कि ये जो हमारे पास Weighted Average Method होगा इसके ज़रिए हम ये पेट्रोल को जो हमने थ्री वेटेड दी है और डीजल को हमने जो फाइव वेटेज दी है, इनकी बेसिस के ऊपर इस मेथड को इस्तेमाल करते हुए ये जो हमारे पास जॉइंट कॉस्ट रुपीज़ टेन मिलियन की आई है इसको किस तरीके से हमने असाइन करना है, यानी दूसरे लफ्ज़ों में हमने ये बताना है कि पेट्रोल के लिए हमारे पास जॉइंट कॉस्ट कितनी है और डीजल के लिए हमारे पास कॉस्ट कितनी है, यानी कि Weighted Average Method हमारे पास काम किस तरीके से कर रहा होगा। तो उसके लिए सबसे पहले हमें जो काम करना है वो है कि सबसे पहले हमें यहाँ पे इसके साथ वन लिख देते हैं। स्टेप वन के अंदर हमें weighted units of products find करने हैं, यानी कि पेट्रोल और डीजल जो हमारे एग्जांपल के अंदर कंटिन्यू है उसी को कंटिन्यू करते हैं और देखते हैं कि उसके लिए वेटेड यूनिट ऑफ प्रोडक्ट किस तरह फाइंड होंगे। तो हमारे पास इसके लिए फॉर्मूला है कि हमारे पास weighted unit of product equal होंगे किसके, units produced multiply by weight factor, यानी कि जो हमारे पास एग्जांपल कंटिन्यू हुई हुई है कि पेट्रोल को हमने वेट थ्री असाइन किया है और हम यहाँ पे अगर अज्यूम करें इसके साथ साथ कि पेट्रोल के हमारे पास जो यूनिट्स प्रोड्यूस हुए हैं वो हैं कि पेट्रोल हमने 5000 लीटर्स प्रोड्यूस किया है और इसके अलावा जो हमारे पास डीजल प्रोड्यूस हुआ है वो है 7000 लीटर्स का, यानी कि इस क्रूड ऑयल के 10 मिलियन जो हमारे पास जॉइंट कॉस्ट लगी है उसके नतीजे में ये 5000 और 7000 हमारे पास लीटर जो है वो पेट्रोल और डीजल के प्रोड्यूस हुए हैं। तो यहाँ पे वेट निकालने के लिए यानी कि वेटेड यूनिट ऑफ प्रोडक्ट निकालने के लिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, अगर हम यहाँ पे बात करें पहले पेट्रोल की तो उसको निकालने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले यहाँ पे हम ले लेते हैं कि जी यूनिट प्रोड्यूस पेट्रोल के हुए हैं हमारे पास 5000, मल्टीप्लाई कर देंगे इसको, वेट हमने कितना एलोकेट किया था 3, तो ये हमारे पास कितना आ जाएगा, ये हमारे पास आ जाएगा 5 मल्टीप्लाई बाय 3 15,000 लीटर्स जो है वो हमारे पास आ जाएंगे किसके, पेट्रोल के। और इसके साथ साथ जो है हमारे पास जो डीजल है अगर उसका हम निकालना चाहें तो वो निकालने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, यूनिट प्रोड्यूस हमने जिस तरह ऊपर बात की कि 7000 लीटर्स हमने प्रोड्यूस किए, मल्टीप्लाई कर देंगे उसको जो है वेट फैक्टर असाइन किया गया था 5 था, तो यूँ हमारे पास टोटल जो वेटेड यूनिट्स आ गए डीजल के वो आ जाएंगे 7 मल्टीप्लाई बाय 5 35,000, और ये तमाम के तमाम हमारे पास लीटर्स में जो है वो वेटेड यूनिट्स आ जाएंगे। अब हमने यहाँ पे क्या करना है, हमने टोटल इनका ले लेना है। जब हम यहाँ पे टोटल ले लेते हैं तो हमारे पास क्या आ जाता है, 35 प्लस 15 अगर हम करते हैं तो हमारे पास 50 आ जाता है, और ये 50 हमारे पास थाउजेंड्स में है जो कि हमारे लीटर हैं, क्या वेटेड यूनिट्स ऑफ प्रोडक्ट्स यानी पेट्रोल के भी और डीजल के भी इसके अंदर इंक्लूड कर रहे हैं। ये स्टेप पहला हमने कर लिया है। अब इसके बाद जो हमने दूसरा स्टेप करना है उसके अंदर हमें जो दूसरा स्टेप होगा उसके अंदर हमने क्या करना है, इसके साथ मैं 2 लिख देता हूं कि कॉस्ट पर वेट यूनिट्स, यानी कि ये जो हमने वेटेड यूनिट निकाले हैं इसके अंदर हमारे जो टोटल कॉस्ट थी जिसको हमने कहा था 10 मिलियन, उसको मैं यहाँ पे सबसे पहले लिख लेता हूँ 10 मिलियन, इसको हमने डिवाइड करना है 50,000 के साथ ताकि हमें ये पता चले कि हमारे पास जो वेटेड यूनिट्स हैं उसके अंदर एक की यानी कि जिसे हमने यहाँ पे पर लिखा है पर वेटेड यूनिट की कितनी कॉस्ट आई है। तो ये फाइंड करने के लिए हमारे पास फॉर्मूला है कि हमारे कि हमारे पास जॉइंट प्रोडक्शन कॉस्ट जो है वो डिवाइड हो जाएगी किसके साथ, नंबर ऑफ वेटेड यूनिट्स के साथ, जो ये हमने यहाँ पे लिखे हैं। 10 मिलियन को अगर हम सिंप्लिसिटी के लिए लिखे तो हम यहाँ पे इसके साथ सबसे पहले रुपीस लिखते हैं, करेंसी लाजमी है वो हमने लिख ली। ये हमारे पास रुपीज़ 10 मिलियन जो है इक्वल होगा 10, इसके आगे हमने जब 3000 डाले तो ये हमारे पास 10,000 बन गया, जब इसके आगे 30 और हम ऐड करेंगे तो ये हमारे पास रुपीज़ 10 मिलियन बन जाएगा। अब हमने नेक्स्ट स्टेप के अंदर क्या करना है, रुपीज़ जो हमारे पास जॉइंट प्रोडक्शन कॉस्ट है वो हमने अज्यूम की थी कि ये हमारी अगर 10,000, सॉरी हमारे पास 10 मिलियन है अगर, तो उसको हमने डिवाइड कर देना है total number of weighted units के साथ जो हमारे पास यहाँ पे आ रहा है 50,000। तो ये जब हमने किया और इसको जब हम सॉल्व करते हैं तो ये हमारे पास आ जाता है रुपीज़ में कितना 200, और ये हमारे पास पर वेटेड यूनिट आ जाएगा। अब हमारे पास जो नेक्स्ट स्टेप होगा यानी कि स्टेप नंबर 3, उसके अंदर हमने क्या करना है, उसके अंदर हमने करनी है एलोकेशन ऑफ जॉइंट कॉस्ट। इसके साथ सबसे पहले मैं यहाँ पे लिखता हूँ कि ये हमारा स्टेप 3 है ताकि ये हमें याद भी रहे।
ये हमने जॉइंट कॉस्ट की एलोकेशन किस तरीके से करनी है इस स्टेप थ्री के अंदर आते हुए हमने सबसे पहले ये देखना है कि हमारे पास जो पेट्रोल के वेटेड यूनिट आए थे वो कितने थे, वो हम देख सकते हैं फिफ्टीन थाउजेंड थे और इसी तरीके से हमारे पास डीजल के थर्टी फाइव थाउजेंड थे। अब हमने करना क्या है, हमने अगर पेट्रोल को असाइन करना है तो उसके हमारे पास वेटेड यूनिट थे फिफ्टीन थाउजेंड, वो ले लिए। अब उनको मल्टीप्लाई कर देना है हमने जो हमारे पास पर यूनिट जो वेट के कॉस्ट आई थी, हमारी जॉइंट कॉस्ट जो थी, उसके साथ जब मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हमारे पास आ जाएंगे रुपीज़ टू हंड्रेड के साथ मल्टीप्लाई करेंगे। अगर हमने डीजल का निकालना है तो डीजल के लिए हमें थर्टी फाइव थाउजेंड जो उसके वेटेड एवरेज हमारे वेटेड यूनिट आए थे वो करेंगे मल्टीप्लाई, और मल्टीप्लाई होंगे हमारे ये टू हंड्रेड के साथ जो यहाँ पे इस स्टेप के अंदर हमने कैलकुलेट कर लिया था। तो यूं जब हम इसको सॉल्व करते हैं तो ये हमारे पास पेट्रोल के लिए थ्री मिलियन और डीजल के लिए हमारे पास सेवन मिलियन आ जाते हैं। तो जब अगर हम इनका टोटल ले लें तो ये हमारे पास सेवन और थ्री जो है वो फिर से टेन आ जाएंगे और ये ज़ीरो जो है वो अपनी जगह पे आ जाएंगे। जिस तरह हमने ऊपर बात की थी कि अगर टेन थाउजेंड और उसके आगे थ्री ज़ीरो और लगाते तो वो हमारे पास मिलियंस में आ जाता है। तो इसका मतलब ये हो गया कि ये फिर से हमारे पास रुपीज़ टेन मिलियन आ गए हैं। इसको मैं राउंड करके मिलियन में लिख देता हूँ और यही जो है वो हमारी पहले जो कॉस्ट थी यहाँ पे उसके इक्वल आ गया है। तो यूँ हमने बता दिया कि इस प्रोडक्शन प्रोसेस के अंदर जो हमने डीजल और पेट्रोल बनाया है टेन मिलियन की कॉस्ट लगा के हमारे पास पेट्रोल की कीमत आई है या उसके जो हमें कॉस्ट पड़ी है वो है थ्री मिलियन की, और इस तरीके से जो डीजल हमें पड़ा है वो सेवन मिलियन की इसके ऊपर जॉइंट कॉस्ट लगी है। तो यूं इस वीडियो के अंदर हमने देखा कि हमारे पास जब जॉइंट प्रोडक्ट्स होते हैं और Weighted Average Method को इस्तेमाल करते हैं तो वो किस तरीके से यूज़ किया जाता है।